नमस्कार, गुड मॉर्निंग। वेल, मार्केट्स के अंदर पिछले पाँच से सात दिनों के अंदर एक अच्छी खासी गिरावट आ चुकी है और एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिला है। ग्लोबल टेंशन की वजह से, ग्लोबल मार्केट्स की सेल ऑफ की वजह से, एफ की सेलिंग की वजह से, dollar इंडेक्स का अपसाइड मूव की वजह से, इंडिया में आरबीआई पॉलिसी जो दो दिन के बाद है उसमें रेट हाइक के चांसेस की वजह से, ये बहुत से कारण बन रहे हैं जिसकी वजह से मार्केट्स के अंदर एक सेलिंग प्रेशर, एक सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। जहां तक निफ्टी का सवाल है, निफ्टी का अभी इमीडिएट सपोर्ट है सोलह हज़ार आठ सौ। सोलह हज़ार आठ सौ के लेवल टूटते हैं तब तो गिरावट और आएगी, नहीं तो अगले अगर एक दो दिनों में बाउंस बैक देखने को मिला और सत्रह हज़ार जो कि इमीडिएट साइकोलॉजिकल हर्डल बन जाए बन गया है अभी, और दूसरा सत्रह हज़ार दो सौ का जो ऊपर में नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, ये दो लेवल का ऊपर में टूटना जरूरी है। ये दो लेवल जैसे ही ऊपर में टूटेंगे तो उसके बाद फिर market में एक strong pull back bounce back ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। यानी कहने का मतलब till the time Nifty is not able to break seventeen thousand two hundred on closing basis, better stay cautious, wait for market to give the clear direction. ये लेवल ऊपर में ब्रेक होने दे, उसके बाद एक बड़ी तेजी का उम्मीद करें। एट द सेम टाइम सोलह हज़ार आठ सौ नीचे में सपोर्ट है, ये टूट गया तो एक करेक्शन और देखने को मिल सकता है। तो प्रिपेयर्ड रहे मार्केट्स के अंदर, इधर साइड मूव हमको देखने को मिल सकता है। सोलह हज़ार आठ सौ नीचे में सपोर्ट है, सत्रह हज़ार दो सौ ऊपर में रेजिस्टेंस है, इधर साइड ब्रेकआउट हमें एक मूव निफ्टी में ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। बैंक निफ्टी नया लाइफ टाइम हाई लेवल दिखाने के बाद एक अच्छा खासा करेक्शन पिछले पांच से सात दिनों के अंदर दिखा चुका है और ऊपरी लेवल से करीब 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 चार हज़ार पॉइंट का करेक्शन हमने बैंक निफ्टी में ऊपर से देख लिया है। बैंक निफ्टी में जो पंद्रह सितंबर को हाई लगा था इकतालीस हज़ार आठ सौ चालीस, forty one thousand eight forty का हाई लगा था और आज का लो thirty seven thousand eight twenty five, यानी करीब करीब चार हज़ार पॉइंट का फॉल हमने पिछले सात दिनों में बैंक निफ्टी में देख लिया, which is a sharp correction. और ऊपरी लेवल से करीब करीब दस परसेंट का फॉल हमने सिर्फ चार पांच दिनों के अंदर ही देख लिया है। Now the immediate support for Bank Nifty is placed at around thirty seven thousand five hundred. सैंतीस पाँच सौ का लेवल अगर टूटता है तो ये गिरावट अगले दो चार दिनों में और बढ़ेगी और हज़ार पॉइंट का फॉल या पंद्रह सौ पॉइंट का फॉल बैंक निफ्टी में और देखने को मिल सकता है। बैंक निफ्टी में जो अभी ऊपर में इमीडिएट रेजिस्टेंस बनेगा या बन रहा है, अड़तीस तीन सौ का पहला रेजिस्टेंस है, अड़तीस तीन सौ के बाद जो दूसरा रेजिस्टेंस है थर्टी नाइन थाउजेंड का है, यानी मेजर तेजी और रिवर्सल थर्टी नाइन थाउजेंड के बाद अब बैंक निफ्टी में देखने को मिलेगा। जब तक ये लेवल ऊपर में ब्रेक नहीं होता तब तक कॉशियस रहना आपको। नीचे के अंदर थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का सपोर्ट टूटा तो हज़ार से पंद्रह सौ पॉइंट का फॉल और नीचे में देखने को मिलेगा। तो थोड़ा कॉशियसली ट्रेड करें, प्रिपेयर्ड रहे, गिरावट सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, तेजी थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर देखने को मिलेगी, उसके बाद clear cut conviction move move Bank Nifty में आएगा। अभी साइडवेज है और डाइसी है तो view क्लियर नहीं हो रहा है, इसके लिए आज मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों के लेवल्स बताए हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर, और इधर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन बड़ा मूव निफ्टी बैंक निफ्टी में बनेगा दोनों तरफ। charts के ऊपर एसबीआई लाइफ वीक दिख रहा है, charts के ऊपर एचडीएफसी लाइफ वीक दिख रहा है, दोनों स्टॉक को बाइंग करने के लिए एक बार वेट करें, अवॉइड करें।
इस ये जो गिरावट आ रही है इसमें सीमेंट सेक्टर पे आप नजर रखें। सीमेंट सेक्टर के स्टॉक्स पे आप तेजी का व्यू लेके काम करें। आने वाले दो महीने तीन महीने के अंदर सीमेंट सेक्टर में एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। तो सीमेंट सेक्टर के स्टॉक्स में डिप्स में खरीदारी करें, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चले। Asian Paints काउंटर मुझे charts के ऊपर बहुत अच्छा दिख रहा है, Pidilite काउंटर मुझे charts के ऊपर बहुत अच्छा दिख रहा है। ये दोनों स्टॉक्स को आप नजर में रखें। ये जो गिरावट में अगर कोई भी डिप आता है Asian Paints या Pidilite, तो इन स्टॉक्स में आप खरीदारी करें। पांच से दस परसेंट का मूव जल्दी आने वाले दिनों में आपको Asian Paints Pidilite में ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। फार्मा सेक्टर डिफेंसिव बेट, जब ऐसा गिरावट आता है तब अच्छा दिखता है। तो फार्मा सेक्टर में सन फार्मा, सिप्ला, डॉक्टर रेड्डी, डिवीज लैब, ये चारों काउंटर तो बहुत अच्छे दिख रहे हैं। और पुल बैक और बाउंस बैक में बायोकॉन, ग्लेनमार्क, जाइडस लाइफ, ये ये तीन काउंटर में पुल बैक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। और तेजी के अंदर doctor Reddy, Divi's lab, Sun Pharma और सिप्ला, ये चारों काउंटर के अंदर एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलना चाहिए। एफएमसीजी काउंटर्स भी charts के ऊपर अच्छे दिख रहे हैं। एचयूएल charts पे अच्छा दिख रहा है। एचयूएल में लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करें, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज करें। डाबर, मैरिको, कोलपाल, इन स्टॉक्स के अंदर लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट करें, डिप्स में खरीदारी करें। देखिए जब जब डिप आता है तब तक आप लोगों को इन स्टॉक्स में खरीदारी करनी है। और मार्केट्स के अंदर अगर आप वॉलेटिलिटी या इस तरह की गिरावट से बचना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस ही एक ऐसा जरिया है जो आपको बचा सकता है ट्रेडिंग के अंदर, ऑप्शंस के अंदर, फ्यूचर्स के अंदर, मोमेंटम मोमेंटम ट्रेडिंग के अंदर और इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर। पोजिशनल ट्रेड्स जो करना चाहते हैं वो लोग डिप्स में खरीदारी करें। कैश के स्टॉक्स में, क्वालिटी स्टॉक्स में, ऐसे कोई भी स्टॉक्स जब इस गिरावट में नीचे में दस पंद्रह टका नीचे मिलते हैं तो उनमें आपको खरीदारी करनी चाहिए। I think आज की वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.